नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। बड़ी खबर आ रही है दिल्ली के तथाकथित शराब घोटाले को लेकर के। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwal को प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने सही मामले को लेकर छठा समन जारी कर दिया है। बता दें कि केजरीवाल को छठा समन ऐसे वक्त में जारी हुआ है जब arvind kejriwal को लेकर दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने भी एक समन जारी किया। दरअसल आपको बता दें कि इस मामले में अब तक ED केजरीवाल को 5 समन जारी कर चुकी थी, लेकिन केजरीवाल ED के एक भी समन पर पेश नहीं हुए और उन्हें गैर कानूनी बताया। जिसके बाद ED ने केजरीवाल को लेकर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट का रुख किया और फिर केजरीवाल राउज एवेन्यू में भी सुनवाई के दौरान 4 से 5 फरवरी के करीब पेश नहीं हुए। फिर कोर्ट ने समन यहां arvind kejriwal को जारी करते हुए 17 फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया है। लेकिन इस सब के बीच ED ने केजरीवाल के नाम का एक और समन जारी कर दिया है, जिसके साथ ही उनके नाम पूछताछ के लिए अब 6 समन हो गए हैं। बता दें कि छठा समन जारी करते हुए ED ने अब arvind kejriwal को 19 फरवरी को अपने दिल्ली दफ्तर में पूछताछ के लिए बुलाया है। लेकिन उससे पहले तारीख आएगी 17 फरवरी, जहां कोर्ट का समन है। और ऐसे में अब देखना है कि जिस तरीके से arvind kejriwal लगातार ही ED के समनों को नजरअंदाज करते आ रहे थे, तो क्या वे अब की बार ED के समन की तरह कोर्ट का समन भी नजरअंदाज करेंगे और 17 फरवरी को कोर्ट में पेश होंगे या नहीं, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। इसके अलावा आपको बता दें कि arvind kejriwal को पहला समन ED ने 2 नवंबर 2023 को जारी किया था और इसी ही मामले में पार्टी के कई नेता और दिल्ली सरकार के कई नेताओं की गिरफ्तारी हो चुकी है, जिसमें सबसे पहले यहां दिल्ली सरकार में पूर्व शिक्षा मंत्री रहे और स्वास्थ्य मंत्री रहे सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी हुई। इसके बाद दिल्ली के पूर्व डिप्टी मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी 26 फरवरी 2023 को सीबीआई के द्वारा की गई थी और फिर 9 मार्च 2023 को ED ने उन्हें जेल से ही गिरफ्तार इस मामले में किया गया था। दरअसल आपको बता दें कि इस मामले में आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं की गिरफ्तारी हुई है, जिसे यहाँ पर शराब नीति में घोटाले की बात ED लगातार कहती नजर आ रही है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।